अब हम P तथा N प्रकार के अर्धचालकों से मिलकर बनने वाले semiconductor डिवाइसों के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पीएन जंक्शन डायोड के बारे में जानते हैं, जिसे हम हिंदी में पीएन संधि डायोड कहते हैं। P और N प्रकार की संधि डायोड P तथा N प्रकार के अर्धचालकों को मिलाकर बनाई जाती है, क्योंकि संधि का मतलब होता है मेल या योग, तो ये P तथा N प्रकार के अर्धचालक का मेल है। अब P और N प्रकार के अर्धचालक को किस प्रकार मिलाते हैं? मैंने बोला इन दोनों को मिलाकर बनाया जाता है। इसका मतलब ये नहीं कि P प्रकार का अर्धचालक लिए और N प्रकार का अर्धचालक लिए और दोनों को हम लोग चिपका दे रहे हैं फेविकॉल से। यदि फेविकॉल से चिपका दे रहे हैं और बोलेंगे ये पीएन संधि डायोड है, तो ऐसा नहीं होता है। P और N प्रकार के संधि डायोड बनाने के लिए हम प्योर सिलिकॉन या जर्मेनियम के अर्धचालक क्रिस्टल में एक तरफ से पंच संयोजी अशुद्धि मिलाते जाते हैं और दूसरे तरफ से त्रिसंयोजी अशुद्धि मिलाते जाते हैं। पंच संयोजी अशुद्धि मिलाने वाला क्षेत्र बन जाता है एन प्रकार का रीजन और त्रिसंयोजी इम्प्योरिटी मिलाने वाला क्षेत्र बन जाता है पी प्रकार का रीजन। और इस प्रकार पीएन संधि डायोड में दो रीजन होते हैं, एक पी प्रकार का और दूसरा एन प्रकार का। इस पीएन संधि डायोड को जब बनाया जाता है तब हम देखते हैं कि यहाँ पर पी तथा एन प्रकार के संधि में क्या-क्या मौजूद होते हैं। पी प्रकार के हम रीजन में देखें तो यहाँ पर ऋणात्मक आयन होंगे, साथ में होंगे होल। जितने ऋणात्मक आयन होंगे उतने ही होल होंगे, इन दोनों की सांद्रता बराबर होगी। साथ में यहाँ पर अल्पसंख्यक आवेशवाहक यानी कि इलेक्ट्रॉन भी मौजूद होंगे, जो यहाँ पर दर्शाए नहीं गए हैं क्योंकि उनकी मात्रा बहुत ही कम होती है। यहाँ पर एन प्रकार में यदि हम देखें तो वहां पर होगा धनात्मक आयन और उसके साथ होंगे इलेक्ट्रॉन। धनात्मक आयन की सांद्रता और इलेक्ट्रॉनों की सांद्रता बराबर होगी। साथ ही एन प्रकार के रीजन में होगा अल्पसंख्यक आवेशवाहक होल, जिसको अभी यहाँ पर हमने नहीं दर्शाया, लेकिन ये मौजूद होते हैं। जब प्योर अर्धचालक सिलिकॉन या जर्मेनियम, उसमें पंच संयोजी और त्रिसंयोजी अशुद्धि दोनों साइड से मिलाते जा रहे हैं, उस स्थिति में यहाँ पर दो प्रक्रिया होती है। पहला तो विसरण। विसरण किसमें होता है? बहुसंख्यक आवेश वाहकों में। पी रीजन में बहुसंख्यक आवेश वाहक होल है और एन रीजन में बहुसंख्यक आवेश वाहक इलेक्ट्रॉन है। इलेक्ट्रॉन एन रीजन से पी की ओर चलना प्रारंभ करते हैं और होल पी रीजन से एन रीजन की ओर चलना प्रारंभ करते हैं। और बीच में जहाँ होल और इलेक्ट्रॉन आपस में मिलते हैं वहाँ इलेक्ट्रॉन और होल का रिकॉम्बिनेशन होता है और ये उदासीन होते जाते हैं। यदि हम बीच के क्षेत्र में देखें तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन और होल का संयोजन हो गया, ये उदासीन हो गए, ये रिकम्बाइन हो गए। बचे क्या? एन रीजन में बचते हैं धनात्मक आयन और पी रीजन में बचते हैं ऋणात्मक आयन। यहाँ पर ये छोटा सा आपको एक परत नजर आएगा जहाँ पर कोई भी बहुसंख्यक आवेश वाहक नहीं है, वहाँ केवल बचे हैं तो धनात्मक आयन एन क्षेत्र में और ऋणात्मक आयन पी क्षेत्र में। और ये जो रीजन है, ये जो परत है, अब यहाँ से इलेक्ट्रॉनों का और होल का विसरण होना असंभव हो जाता है और इस परत को हम कहते हैं अवक्षय परत। यहाँ पर केवल धनात्मक आयन और ऋणात्मक आयन ही बचते हैं। इसको हम देखें तो ये नो मैन बाउंड्री है, एक ऐसा बाउंड्री है जहाँ पर कोई भी सिपाही नहीं खड़ा है। अब इस अवक्षय परत को हम देखें, यहाँ पर धनात्मक आयन और ऋणात्मक आयन मिलकर विद्युत क्षेत्र का निर्माण करते हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि इस परत में एक काल्पनिक बैटरी लगा दी गई है। यहाँ पर एक काल्पनिक विभव अंतर लगाया जा रहा है, जिसमें हम देखें तो इस विभव अंतर का प्लस सिरा एन वाले रीजन से जुड़ा है और माइनस वाला सिरा पी वाले रीजन से जुड़ा हुआ है। इस विभव को हम कहते हैं रोधिका विभव, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन और होल के प्रवाह में अब अवरोध डालती है। अब यहाँ से इलेक्ट्रॉन का और होल का विसरण नहीं हो पाता है। इस अवक्षय परत की मोटाई एक माइक्रॉन के दसवें भाग के बराबर होती है, या कह सकते हैं इसकी मोटाई एक माइक्रॉन के दसवें भाग की कोटि की होती है। और ये रोधिका विभव का मान निर्भर करता है कि हम किस प्रकार का अर्धचालक ले रहे हैं और कितनी डोपिंग की जा रही है। जर्मेनियम के लिए इस रोधिका विभव का मान 0.3 वोल्ट है और सिलिकॉन के लिए इस रोधिका विभव का मान 0.7 वोल्ट होता है।
इस अवक्षय परत में जो विद्युत क्षेत्र का निर्माण हो रहा है, उस विद्युत क्षेत्र का मान कितना होता है? यदि हम विद्युत क्षेत्र का फॉर्मूला लिखें तो E बराबर हम लिखते हैं V upon D, यानी विभव अंतर अपॉन दूरी। तो यहाँ पर अवक्षय परत की दूरी एक माइक्रॉन के कोटि की है, तो हम लिखेंगे ten to the power minus six. और सिलिकॉन और जर्मेनियम की यदि हम लोग माध्य रोधिका विभव लें तो ये 0.5 वोल्ट ले सकते हैं। तो यहाँ पर 0.5 volt upon zero ten to the power minus six बराबर, इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो ये लगभग हमको प्राप्त होगा 5 into ten to the power five volt प्रति मीटर। इसका मतलब अब इलेक्ट्रॉन और होल को संधि को पार करने के लिए कितने वोल्ट की आवश्यकता होगी या कितने विद्युत क्षेत्र को पार करना पड़ेगा? 5 into ten to the power five volt प्रति मीटर। अब इस रोधिका विभव से ज्यादा विभव बाह्य रूप से लगाया जाएगा तभी इलेक्ट्रॉन और होल इस संधि को पार कर सकेंगे। यहाँ पर पी एन संधि का जब निर्माण होता है तो दो प्रक्रिया होती है, एक विसरण यानी कि डिफ्यूजन और दूसरा अपवाह यानी कि ड्रिफ्ट। यहाँ पर जो बहुसंख्यक आवेश वाहक हैं, जैसे P में है होल और N में है इलेक्ट्रॉन, शुरुआत में जब ये मिलते हैं तो होल जो है वो N reason की ओर जाते हैं, इलेक्ट्रॉन वो P reason की ओर आने का प्रयास करते हैं, जिसके कारण विसरण धारा प्रवाहित होती है। पर ये आपस में मिलने लगते हैं और रिकम्बाइन होते हैं, जिसके कारण बच जाता है एन, एन रीजन में केवल धनात्मक आयन और पी रीजन में केवल ऋणात्मक आयन, जिसके कारण एक विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है और इस विद्युत क्षेत्र की दिशा एन रीजन से पी रीजन की ओर होती है, मतलब धनात्मक आयन से लेके ऋणात्मक आयन की ओर होती है। अब इस रीजन में कुछ अल्प संख्यक आवेश वाहक भी हैं, जैसे कि पी रीजन में इलेक्ट्रॉन होगा और एन रीजन में होल होगा। मैंने पहले ही बोला था कि ये अल्पसंख्यक आवेश वाहक को हम लोग नेग्लेक्ट नहीं करते, क्योंकि ये भी एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। ये जो अल्पसंख्यक आवेश वाहक होंगे, पी रीजन के इलेक्ट्रॉन वो एन रीजन की ओर चलने का प्रयास करेंगे और एन रीजन के होल वो पी रीजन की ओर चलने का प्रयास करेंगे। इसके कारण यहाँ पर एक और धारा बहने लगेगी और वो है अपवाह धारा।
शुरुआत में विसरण धारा का मान अधिक होता है, क्योंकि बहुसंख्यक आवेश वाहक जल्दी जल्दी कंबाइन होते हैं तो विसरण धारा का मान अधिक होता है और अपवाह धारा का मान कम होता है। लेकिन एक बार विद्युत क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है तो विसरण धारा का मान कम होने लगता है और अपवाह धारा का मान अधिक होने लगता है। एक समय ऐसी आती है कि विसरण धारा और अपवाह धारा दोनों का मान बराबर हो जाता है और दोनों विपरीत होने के कारण एक दूसरे के मान को नगण्य करते हैं और उस स्थिति में औसत धारा का मान शून्य हो जाता है। तभी निर्माण होता है पीएन संधि का। उस अवक्षय परत में हम देखें तो एक काल्पनिक विभव अंतर वहां पर उत्पन्न हो जाता है, जिसे हम कहते हैं रोधी का विभव। अब बहुसंख्यक आवेश वाहकों का विसरण इस संधि में रुक जाता है। तो इस पीएन संधि में धारा किस प्रकार प्रवाहित होगी? पीएन संधि में धारा को प्रवाहित करने के लिए हमको बाह्य विद्युत क्षेत्र की आवश्यकता है, यानी हमको बाह्य वोल्टेज लगाने की आवश्यकता है। अब ये बाह्य वोल्टेज किस प्रकार दिया जाता है? बैटरी की सहायता से दिया जाएगा, यानी कि हम इस पीएन संधि डायोड में बैटरी को जोड़ेंगे। बैटरी को जोड़ने के दो तरीके हो सकते हैं। पहले स्थिति में जैसे कि ये पीएन संधि है, जब इसको हम परिपथ में दर्शाते हैं तो इसका संकेत हम इस तरीके से बनाते हैं, एक ट्रायंगल बनाते हैं और एक लाइन खींचते हैं। जो ट्रायंगल है यानी त्रिभुज जो दिख रहा है वो पी को दर्शाता है और एक लकीर जो दिख रही है वो एन को दर्शाता है। तो पीएन संधि डायोड का संकेत इस तरीके से परिपथ में बनाया जाता है। अब जब किसी भी संधि को बैटरी से जोड़ा जाएगा तो उसको हम दो तरीके से जोड़ सकते हैं। जैसे कि बैटरी है तो हम इस पीएन संधि के पी सिरे को बैटरी के धनात्मक सिरे से जोड़ेंगे और एन सिरे को हम बैटरी के ऋणात्मक सिरे से जोड़ेंगे। और जब इस प्रकार जोड़ा जाता है तो उसे हम कहते हैं अग्र अभिनति, फॉरवर्ड बायस। जब पीएन संधि के पी सिरे को बैटरी के ऋणात्मक से और एन सिरे को बैटरी के धनात्मक सिरे से जोड़ा जाता है तो इस अभिनति को हम कहते हैं पश्च अभिनति। किसी भी संधि में बैटरी जोड़ने की प्रक्रिया या विभव अंतर लगाने की प्रक्रिया को हम बायसिंग यानी कि अभिनति कहते हैं। और हमने देखा ये दो प्रकार के हो सकती है, एक अग्र और दूसरा पश्च। अब अग्र अभिनति लगाने से ये किस प्रकार कार्य करता है?
तो इसको हम अग्र अभिनति में जोड़ते हैं। ये पीएन संधि है जिसको हमने जोड़ दिया अग्र अभिनति में, यानी पी को बैटरी के प्लस सिरे से और एन, अ, रीजन को हमने जोड़ा बैटरी के माइनस से। अब पी में आवेश वाहक है, बहुसंख्यक आवेश वाहक है होल, तो ये बैटरी के धन सिरे से क्या होंगे? ये बैटरी के धन सिरे से प्रतिकर्षित होंगे। वैसे ही एन रीजन में इलेक्ट्रॉन्स है बहुसंख्यक आवेश वाहक, तो ये बैटरी के ऋण सिरे से प्रतिकर्षित होंगे। इसका मतलब पी रीजन के होल और एन रीजन की ओर एक दूसरे की ओर चलेंगे, और जब ये एक दूसरे की ओर चलेंगे तो संधि में होल और इलेक्ट्रॉन रिकम्बाइन होना शुरू हो जाएँगे और ये रिकम्बाइन होंगे और उदासीन होते जाएँगे। जैसे ही संधि में इलेक्ट्रॉन और होल रिकम्बाइन होंगे, इस पी रीजन के वह हिस्सा जो बैटरी के धनात्मक सिरे से जुड़ा है वहां पे सहसंयोजक बंध टूट जाएगा और सहसंयोजक बंध के टूटने से जो इलेक्ट्रॉन रिलीज होगा, उत्सर्जित होगा, वो चलेगा बैटरी के धनात्मक सिरे की ओर, और जो होल बच जाता है वो चलेगा इस पीएन संधि के एन रीजन की ओर। वैसे ही यहाँ पर हम देखें बैटरी का जो एन सिरा है वहां पर क्या उत्पन्न होते हैं? इलेक्ट्रॉन उत्पन्न होते हैं, और ये इलेक्ट्रॉन चलेंगे इस पीएन संधि के एन रीजन की ओर। तो हम देखें तो इस बाह्य तार में जो किससे बना हुआ है, जो चालक का है, जो तार हमने बैटरी से जोड़ा है वो तो चालक तार ही होगा, और चालक में हमेशा धारा का प्रवाह किससे होता है? मुक्त इलेक्ट्रॉनों के कारण। इसलिए हम यहाँ पर देख रहे हैं कि पी रीजन से भी जो इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं वो बैटरी के धन सिरे में जा रहे हैं, बैटरी के ऋण सिरे में जो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो रहे हैं वो भी कहाँ जा रहे हैं? वो पीएन संधि के एन रीजन की ओर जा रहे हैं। तो बाह्य परिपथ में केवल मुक्त इलेक्ट्रॉन गमन कर रहे हैं, पर इस पीएन संधि के अंदर देखें, क्योंकि ये अर्धचालक का बना है, तो पी रीजन में होल गमन कर रहे हैं और एन रीजन में इलेक्ट्रॉन गमन कर रहे हैं। मतलब पी रीजन में बहुसंख्यक आवेश वाहक धारा का प्रवाह कर रहे हैं और एन रीजन में बहुसंख्यक आवेश वाहक इलेक्ट्रॉन धारा का प्रवाह कर रहे हैं। धारा की दिशा इलेक्ट्रॉन की प्रवाह की विपरीत दिशा होती है, ऋणात्मक आवेश के प्रवाह की विपरीत दिशा होती है या धनात्मक आवेश की प्रवाह की दिशा ली जाती है। तो यहाँ हम देखें ये सर्किट कंप्लीट कैसे हो रहा है। इलेक्ट्रॉन बैटरी के ऋण सिरे से चलते हुए इस एन रीजन में संधि की ओर चल रहे हैं और इस पी रीजन में होल्स जो है वो संधि की तरफ चल रहे हैं। और यदि बाहर देखें हम तो यहाँ भी इलेक्ट्रॉन इस परिपथ में बैटरी की ओर चलते आ रहे हैं। तो धारा की दिशा इलेक्ट्रॉन की प्रवाह की विपरीत दिशा मानी जा रही है, तो ये सर्किट कंप्लीट हो रहा है। और इस प्रकार पीएन संधि डायोड में अग्र अभिनति में धारा का प्रवाह होता है। अब इसका हम अभिलाक्षणिक वक्र देखें। अभिलाक्षणिक वक्र यानी कि विभव अंतर और धारा के बीच में बनाया गया वक्र, ग्राफ। इसका ग्राफ बनाने के लिए हम इस पीएन संधि डायोड वाले सर्किट में एक वोल्टमीटर जोड़ देते हैं ताकि हम देखें कि हमने कितना वोल्टेज लगाया है। और हम यहाँ पर जोड़ देते हैं अमीटर। हमने यहाँ पे मिली अमीटर जोड़ा है। अमीटर को सदैव ही परिपथ में जब जोड़ते हैं तो हम श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं और वोल्टमीटर को परिपथ में सदैव ही समांतर क्रम में जोड़ा जाता है। तो हमने यहाँ पर वैसे ही अमीटर को श्रेणी क्रम में और वोल्टमीटर को समांतर क्रम में जोड़ा है। अब यहाँ पे वोल्टेज के मान को परिवर्तित करने के लिए हमने यहाँ पर एक लगा दिया धारा नियंत्रक। अब फॉरवर्ड बायस में जोड़कर इस संधि फॉरवर्ड बायस में इस पीएन संधि डायोड को जोड़कर ये परिपथ तैयार किया। अब जब इसमें वक्र बनाया गया, हमने वोल्टेज के विभिन्न मान को देखा और धारा के मान को उसकी गणना की, तो ये वक्र हमको कुछ इस प्रकार प्राप्त होता है। यहाँ पर हमने बनाया है वोल्टेज और यहाँ पर हमने बनाया है धारा का मान। एक्स अक्ष में लिया है हमने वोल्टेज और वाई अक्ष में हमने लिया है धारा। जैसे जैसे हम वोल्टेज के मान को बढ़ाते जाते हैं, शुरुआत में ये वक्र रैखिक है, मतलब लीनियर है, जितना वोल्टेज लगाए उतनी धारा उत्पन्न हो रही है। उसके बाद यदि वोल्टेज के मान को बढ़ाया जाता है तो धारा का मान एक्सपोनेंशियल रूप से बढ़ने लगता है। फिर विभव का एक ऐसा मान आता है जहां पर धारा का मान एकाएक बहुत अधिक बढ़ जाता है। जिस वोल्टेज पर धारा का मान बहुत तेजी से बढ़ने लगता है उस वोल्टेज को हम दहली वोल्टता यानी कि कट इन वोल्टेज कहते हैं। इस प्रकार हमने देखा कि अग्र अभिनति में बहुत अत्यधिक धारा पीएन संधि डायोड से प्रवाहित होती है, जो कि मिली एम्पियर की कोटि की होती है। अब देखते हैं इसको रिवर्स बायस में यानी कि पश्च अभिनति में जोड़ते हैं और किस प्रकार ये कार्य करता है।
जब हम इसको पश्च अभिनति में जोड़ते हैं तो P सिरे को हम बैटरी के नेगेटिव सिरे से और N वाले को बैटरी के धनात्मक सिरे से जोड़ा जाता है। जब P को बैटरी के ऋणात्मक सिरे से जोड़ेंगे, P में क्या होते हैं? बहुसंख्यक आवेश वाहक होल होते हैं, तो वो बैटरी के ऋणात्मक सिरे की ओर आकर्षित होंगे। और N में बहुसंख्यक आवेश इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो वो बैटरी के धनात्मक सिरे की ओर आवेश आकर्षित होंगे। इस प्रकार इन दोनों का अगर मूवमेंट देखें तो ये विपरीत दिशा में होगा, ये दोनों ही संधि से दूर जा रहे होंगे और इस कंडीशन में जो अवक्षय परत होती है उसकी मोटाई बढ़ जाती है। फॉरवर्ड बायस में अवक्षय परत की मोटाई घट जाती है, लेकिन रिवर्स बायस में अवक्षय परत की मोटाई और भी अधिक हो जाती है। जब अवक्षय परत की मोटाई बढ़ गई, उस कंडीशन में धारा का प्रवाह बहुसंख्यक आवेश वाहकों के कारण नहीं हो पाता है, क्योंकि ये आवेश वाहक एक दूसरे की तरफ चल ही नहीं रहे, ये तो विपरीत दिशा में चल रहे हैं, तो सर्किट कंप्लीट ही नहीं होगा। तो जब हम पीएन संधि डायोड में रिवर्स बायसिंग करते हैं, पश्च अभिनति करते हैं, तो उसमें धारा का प्रवाह बहुसंख्यक आवेश वाहकों के कारण होता ही नहीं है। यदि इसका हम अभिलाक्षणिक वक्र बनाएं, ग्राफ बनाएं, यानी V और I के बीच में, इस प्रकार हमने बनाया है। हमने नेगेटिव डायरेक्शन ऑफ एक्स में वोल्टता बनाई, क्योंकि ये रिवर्स बायसिंग है तो माइनस वोल्टेज को हमने, अ, इस एक्स अक्ष में वोल्टता ली है, तो रिवर्स नेगेटिव अक्ष में बनाया है, और धारा को भी हम नेगेटिव वाई अक्ष में बनाने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पर क्या होता है, जब जैसे ही हम वोल्टेज लगाते हैं तो बहुसंख्यक आवेश वाहक तो विपरीत दिशा में, मतलब, अ, संधि से दूर गमन कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर धारा प्राप्त नहीं होती। इसलिए यहाँ वक्र देखें तो यहाँ पर धारा हमको स्टार्टिंग में शून्य मिलती है, लेकिन इस, अ, पीएन संधि में अल्पसंख्यक आवेश वाहक भी है, जिनकी भी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है। पी में पाए जाएँगे इलेक्ट्रॉन और एन में पाए जाएँगे होल। जब हम बाह्य वोल्टेज के मान को बढ़ाते जाते हैं तब ये अल्पसंख्यक आवेश वाहक पी में इलेक्ट्रॉन ये गमन करते हैं किसकी तरफ, एन रीजन की ओर, और एन में जो होल हैं वो गति करते हैं पी रीजन की ओर, और इस प्रकार यहाँ पर सर्किट कंप्लीट होता है और धारा प्रवाहित होती है अल्पसंख्यक आवेश वाहकों के कारण। वो भी कब, जब हम बाह्य वोल्टता के मान को बहुत अधिक बढ़ा देते हैं। इस प्रकार रिवर्स बायस में जो अल्प धारा प्रवाहित होती है वो अल्पसंख्यक आवेश वाहक के कारण होती है।
और यदि रिवर्स वोल्टेज के मान को और अधिक बढ़ाया जाए, तब संधि में जो सहसंयोजक बंध है वो टूटने लगते हैं और उसके बाद एकाएक अत्यधिक धारा इस परिपथ में प्रवाहित होने लगती है। यदि हम इसके अभिलाक्षणिक वक्र में देखें तो अभी तक यहाँ पर धारा का मान नियत था और बहुत ही कम था, लेकिन इस जेनर भंजन वोल्टेज पे धारा का मान अत्यधिक बढ़ गया। इस प्रकार रिवर्स बायस में जेनर भंजन वोल्टेज पर धारा का मान एकाएक अत्यधिक हो जाता है और बहु और अल्पसंख्यक आवेश वाहक के कारण जो अल्प धारा प्रवाहित होती है वो माइक्रो एम्पियर की होती है। इसलिए यदि हम इसका परिपथ जोड़ते हैं तो पीएन संधि में हम पी को नेगेटिव टर्मिनल से और एन को पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ने के साथ-साथ इसमें अमीटर और वोल्ट मीटर भी लगाते हैं। अमीटर श्रेणी क्रम में और वोल्ट मीटर समांतर क्रम में। साथ ही परिवर्तन देखने के लिए हम रियोस्टेट लगाते हैं और यहाँ पर अमीटर जो प्रयोग में लाया जाएगा वो माइक्रो एम्पियर में होगा। यदि मिली एम्पियर में हम लगा देंगे तो इसमें परिवर्तन हमको दिखाई नहीं देगा। यदि हम अग्र अभिनति और पश्च अभिनति का ग्राफ एक साथ बनाते हैं, इसके अभिलाक्षणिक वक्र में हम देखें तो अग्र अभिनति में एक्सपोनेंशियल रूप से धारा बह रही है मिली एम्पियर में, और पश्च अभिनति में पहले अल्प धारा प्रवाहित हो रही थी माइक्रो एम्पियर की, उसके बाद एकाएक धारा जेनर भंजन वोल्टेज में प्रवाहित हो रही है। इस ग्राफ से स्पष्ट है कि यहाँ पर ओम का नियम लागू नहीं हो रहा, क्योंकि हमने ओम के नियम में क्या पढ़ा था कि किसी भी चालक के भौतिक अवस्था में परिवर्तन ना करके उसके सिरों में यदि हम वोल्टेज लगाते हैं तो वो समानुपाती होती है धारा के। V is proportional to I हमने जाना था, लेकिन यहाँ हम देख रहे हैं V is not proportional to I। इसका मतलब ओम का नियम इस अर्धचालक पर फॉलो नहीं होता है। इसीलिए हम यहाँ पर गतिक प्रतिरोध को परिभाषित करते हैं। किसी भी बाह्य वोल्टेज में सूक्ष्म परिवर्तन और धारा में सूक्ष्म परिवर्तन के अनुपात को ही गतिक प्रतिरोध के नाम से जानते हैं। ये गतिक प्रतिरोध को हम एसी प्रतिरोध भी कहते हैं। और वैसे ही अग्र अभिनति में वोल्टेज के और धारा के अनुपात को हम स्टैटिक प्रतिरोध यानी कि स्थैतिक प्रतिरोध के नाम से जानते हैं, जिसे हम डीसी प्रतिरोध भी कहते हैं। तो इस प्रकार अर्धचालकों में हम गतिक और स्थैतिक दो प्रकार के प्रतिरोधों का मापन करते हैं।
अब हम अग्र बायस और पश्च बायस में अंतर देखते हैं। अग्र बायस, पश्च बायस। इनमें बैटरी का धन सिरा पी क्षेत्र से और ऋण सिरा एन क्षेत्र से जुड़ा होता है। इनमें बैटरी का धन सिरा एन क्षेत्र से तथा ऋण सिरा पी क्षेत्र से जुड़ा होता है। अवक्षय परत की चौड़ाई बहुत कम होती है, अवक्षय परत की चौड़ाई बहुत अधिक होती है। इस बायस में पीएन संधि डायोड बहुत कम प्रतिरोध आरोपित करता है। एक आदर्श डायोड का प्रतिरोध शून्य होता है। इस बायस में पीएन संधि डायोड बहुत उच्च प्रतिरोध आरोपित करता है। एक आदर्श डायोड का प्रतिरोध अनंत होता है।